Hey guys, this is Samrat, you are watching tech hall. So guys, आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपना एफबी अकाउंट पर अपना एक्टिव स्टेटस को ऑफ करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। जी हाँ गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो हमने अपना एफबी अकाउंट को ओपन किया है और यहाँ पे हम रिफ्रेश किए और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो हमारे फ्रेंड जो भी अभी एक्टिव है फेसबुक यूज कर रहे हैं उन लोगों के यहाँ पे ग्रीन टिक आ रहा है ना प्रोफाइल पिक्चर पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो इससे हमको पता चल रहा है कि कौन कौन अभी एक्टिव है और कौन बंदा अभी एफबी यूज कर रहा है। एज वेल एज यहाँ पे हम आपको दिखा दें, मैसेंजर में जाके दिखा दें, मैसेंजर में भी शो करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हम मैसेंजर पे भी इसको रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे ऊपर में हमको मिल जाएगा कौन कौन बंदा अभी एक्टिव है और यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर के साथ नेम के साथ ग्रीन टिक आ जाएगा, जिससे हमको पता चलेगा कि ये बंदा अभी एक्टिव है और फेसबुक यूज कर रहा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप इस ऑप्शन को ऑफ कर सकते हो जिससे आपके फ्रेंड को पता ही नहीं चलेगा कि आप एफबी यूज कर रहे हो, आप अभी ऑनलाइन हो एफबी पे या मैसेंजर पे। तो गाइज वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाला है, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो गाइज वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना और लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए गाइज बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हम आ गए अपने मोबाइल स्क्रीन पे और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एफबी ओपन करना होगा। यहाँ पे आपको अपना एफबी अकाउंट को ओपन करना होगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं फेसबुक, ये हो गया हमारा ऐप्स और हम ओपन करते हैं फेसबुक ऐप्स को। ध्यान से देखना दोस्तों, जो जो स्टेप को हम बता रहे हैं वही स्टेप को फॉलो करना है, तभी आप इजीली आप ऑफ कर सकते हो अपना एक्टिव स्टेटस को, जिससे किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन हो। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना एफबी ओपन कर लेने के बाद ऊपर में आपको मिल जाएगा थ्री लाइन, जिस पे आपको एक बार टच करना होगा। टच करते ही यहाँ पे आपको नेविगेशन ओपन हो जाएगा और यहाँ से दोस्तों नीचे में आपको आना होगा। नीचे में आओगे तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे में आपको मिल जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, जो आप ये देख रहे हो लास्ट से दो नंबर ऑप्शन, इस ऑप्शन पे आपको एक बार टच करना होगा। टैप करते ही यहाँ पे कुछ ऑप्शन ओपन होता है। उसके बाद हम आपको बताते हैं कौन सा ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे अप्रोक्स फाइव सिक्स ऑप्शन आ रहा है, जिसमें से आपको क्लिक करना है। फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है सेटिंग, इस ऑप्शन पे आपको एक बार टैप करना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एफबी को ओपन करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, देन आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी वाला ऑप्शन पे टच करना है। टच करते ही आपको फाइव ऑप्शन मिलेगा, जिसमें से फर्स्ट ऑप्शन पे आपको एक बार टैप करना होगा जो है सेटिंग। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं सेटिंग वाला ऑप्शन पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप एवरीथिंग फेसबुक से रिगार्डिंग सेटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे में आना है। जब आप नीचे में आओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक चीज़ आपको दिखा दे, यहाँ पे गया हमारा प्राइवेसी, ऊपर में आपको मिल जाएगा ये प्राइवेसी लिखा हुआ। इसके जस्ट नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा अप्रोक्स ये सिक्स ऑप्शन है और जिसमें से दोस्तों आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन एक्टिव स्टेटस पे आपको एक बार टच करना होगा। ये हो गया एक्टिव स्टेटस।
यहाँ पे आपको एक बार और आपको बता दें, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये प्राइवेसी वाला ऑप्शन पे आना होगा। इसमें आपको मिल जाएगा छः ऑप्शन और जिसमें से आपको लास्ट वन जो ऑप्शन है एक्टिव स्टेटस, इस ऑप्शन पे आपको एक बार टच करना होगा। टच करते ही यहाँ पे एक्टिव स्टेटस वाला जो ऑप्शन है ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है show when you are active और यहाँ पे दोस्तों बाय डिफॉल्ट ये जो आप ऑप्शन देख रहे हो ये ऑप्शन इनेबल होगा। तो इस ऑप्शन पे आपको एक बार टच करना होगा, टच करते ही ये ऑप्शन डिसेबल हो जाएगा। तो चलिए क्लिक करते हैं इस ऑप्शन पे और इसको हम डिसेबल करते हैं। उसके बाद हम आपको बताते हैं आगे आपको कौन सा स्टेप को फॉलो करना होगा। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं इस ऑप्शन पे और यहाँ पे हमको एक पॉपअप में मिल जाएगा जिसमें हमको बताएगा टर्न ऑफ एक्टिव स्टेटस, आप ऑफ करना चाहते हो यहाँ पे आपको टर्न ऑफ मिल जाएगा ब्लू कलर में, जिस पे आपको एक बार टैप करना होगा। टैप करते ही फाइनली ये टर्न ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम टर्न ऑफ किए और यहाँ पे आप देख सकते हो ये टर्न ऑफ यहाँ पे हो चुका है, यहाँ पे ये डिसेबल हो चुका है। और यहाँ पे आप अब आपको क्या करना है, आपको बैक आ जाना है और बैक आ जाने के बाद इसको इजीली आपको बैक आ जाना है, जिस तरह बैक आते हो। और यहाँ पे एक बार आप रिफ्रेश करना चाहते हो रिफ्रेश कर सकते हो। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे और कोई सेटिंग को यूज नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ आपको एक सेटिंग ही करना था जो हमने बता दिया, एक्टिव स्टेटस को आपको ऑफ कर देना है। यहाँ पे गाइज एक्टिव स्टेटस का एक डिमेरिट है जो हम आपको बताना चाहते हैं। गाइज अगर आप एक्टिव स्टेटस को ऑफ कर देते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपके फ्रेंड तो नहीं देख पाएंगे कि आप ऑनलाइन कब आ रहे हो फेसबुक पे, लेकिन आप भी नहीं देख पाओगे कि वो बंदा आपके फ्रेंड कब ऑनलाइन आ रहा है। तो यहाँ पे आपको दिखा दे, ऊपर में आप देख सकते हो, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, एक्टिव स्टेटस हमने अभी ऑफ किया है और यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, किसी पे ग्रीन का सिंबल नहीं आ रहा है। इट मीन्स हम ऑफ किए हैं। ये लोग जो भी हमारे फ्रेंड है उनके पास नहीं पता चलेगा कि हम अभी एक्टिव हैं, लेकिन हम भी नहीं देख पाएंगे कि हमारा फ्रेंड एक्टिव है या नहीं है। तो ये एक डिमेरिट है इसका, लेकिन गाइज आप ऑफ कर सकते हो जिससे किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आप कब ऑनलाइन आ रहे हो फेसबुक पे और कब ऑफलाइन हो। और गाइज यहाँ पे आपको मैसेंजर में बहुत फायदा होने वाला है। अगर आप एक्टिव स्टेटस को ऑफ कर लेते हो, डिसेबल कर लेते हो, तो यहाँ पे गाइज मैसेंजर पे आप किसी से चैटिंग करते हो, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। तो आप ऑफ कर सकते हो अपने सिचुएशन के हिसाब से। और गाइज अगर आप अपने व्हाट्सअप में चाहते हो ऑनलाइन को ऑफलाइन कैसे शो करे, तो वीडियो मैंने बना रखा है, आप देख सकते हो, आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। और साथ ही साथ गाइज अगर आप टेलीग्राम में ऑनलाइन हो ऑफलाइन शो करना चाहते हो, उस पर मैंने एक वीडियो बना रखा है, दोनों का लिंक मिल जाएगा आई बटन में, जिस पे आप क्लिक करके देख सकते हो। उम्मीद करते हैं आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को हिट करना मत भूलना, ताकि ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहेगी। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।